जय हिंद। भाई सभी कैसे हैं सबसे पहले तो, और आज आप पीछे देख रहे हैं कुछ सीबीआई या CID. अच्छा, CID का पोस्टर सीबीआई का भी मिल जाएगा। आज जो देश में कुछ भेदभाव हो रहा है उसके बारे में बात करेंगे। मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो की ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये वीडियो बनाने का मकसद, इसके पीछे का जो मकसद है वो आपको क्लियर हो जाएगा जैसे जैसे आप वीडियो देखोगे। और भेदभाव जो हो रहा है उसमें थोड़ी सी मैं चाहता हूं कि देश उसमें ध्यान दे, देश की जनता भी उसमें ध्यान दे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ के बारे में ध्यान दें। बात यह है कि आप सभी ने देखा होगा आए दिन कभी CID की रेड होती है, ED की रेड होती है, कभी सीबीआई की जांच होती है। ये जांचें जितनी भी हो रही है देश में, जितनी भी कोई भी जांच हो रही है, सारी की सारी जो जांचें हैं वो करोड़पति या किसी भूतपूर्व नेता या पूर्व नेता, किसी पार्टी के नेता, एमएलए, मिनिस्टर, इन्हीं पे हो रही है। ये गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि जितने भी डिपार्टमेंट बनाए गए हैं, चाहे आप CID लगा लो या सीबीआई लगा लो, ED लगा लो, एनआईए लगा लो, ये जितने भी डिपार्टमेंट है ये देश की सभी लोगों के लिए हैं, ठीक है। ये हर एक देश में, अपने देश में जितने भी नागरिक है, चाहे वो किसी भी तबके का नागरिक हो, उन सभी की जांच के लिए। तो मैं चाहता हूं कि कुछ जांचें, जैसे ये तो हो ही रही है, आप सभी को पता है कि जैसे ED की जांच में आज ये पकड़ा गया, बहुत बड़े बड़े नेताओं पे जांचें चल रही है और रेड भी हो रही है। लेकिन मैं चाहता हूं कि कुछ जांचें इन पे भी चलनी चाहिए, इन पे नहीं। मैं ये चाहता हूं कि कुछ जांचें, जैसे ED की जो जांच है वो मैं ये चाहता हूं कि इन पे होनी चाहिए। भाई आप जब जांचें कर ही रहे हो, जब पैसा देख रहे हो, तो जरा इनके घर भी देख लो, अधिकार इनका भी, ये भी इसी देश के नागरिक है। मैं चाहता हूं कि एक बार झुग्गी झोपड़ियों के लिए भी कोई ऐसा बल बने जो जाके सीधा उन पे रेड करे और देखे कि उसकी झोपड़ी में खाने के लिए सामग्री है कि नहीं, वो कैसा जीवन यापन कर रहा है। आज के समय में जब देश स्वतंत्र हुए सत्तर साल से, यानी अभी अमृत महोत्सव मना रहा है, यानी पिचहत्तर छिहत्तर साल हो गए, फिर भी आज देश का जो नागरिक, ये बच्चे इस दुनिया में एक गंदी सी जीवन, जिस प्रकार का जानवर जैसा जीवन जी रहे हैं, तो इन पे भी कोई रेड करे, इनकी भी जांच हो कि ऐसा जीवन क्यों जी रहे हैं। इनके घर में आटा, आप पैसा देखने जाते हो, इनके घर में आटा भी देख लीजिए। मैं चाहता हूं कि जब आप पैसे देखने जाते हो, इनके घर में आटा भी देख लीजिए कि इनके घर में खाने के लिए आटा है या नहीं है, इनके पहनने के लिए कपड़े है या नहीं है। इसी देश के नागरिक है, इनको शिक्षा मिल रही है कि नहीं है। शिक्षा का आपने अधिकार दे दिया मानवाधिकारों में, जीवन का अधिकार दे दिया, लेकिन क्या वो अधिकार इनको पूरे मिल रहे हैं? आपने सरकारी स्कूल चला रखी है, लेकिन क्या सरकारी स्कूल में ये बच्चे जा पाते हैं? इनकी स्थितियां ऐसी क्यों हैं? इस पे भी तो कभी ना कभी तो आपको जांच, कोई ना कोई एजेंसी तो बनाइए जो इनकी जांच करे, ये किस प्रकार से इस प्रकार के दलदल में अपना जीवन यापन करे। ये जो नाले का पानी आप देख रहे हैं यहाँ पर क्यों इसकी कोई जांच करने वाली एजेंसी आज तक किसी एजेंसी ने इसकी जांच नहीं की, किसी ने यहाँ इनकी गरीब की बस्ती में आके रेड नहीं डाली कि भाई तुम्हारे घर में आटा है या नहीं है, तुम्हारे घर में सब्जी है या नहीं है, और क्यों नहीं है, अगर तुम बेरोजगार हो तो क्यों हो, तुम्हारे पास में रोजगार का अवसर क्यों नहीं है, हम तुमको रोजगारित करेंगे। ऐसी कोई जांच एजेंसियां क्यों नहीं है इस देश में? जब बड़े लोगों के लिए आपने एजेंसियां बना रखी है, इनके लिए भी तो कोई ना कोई एजेंसी होनी चाहिए सरकारी, जो सीधा जाके एक कंप्लेन, जैसे हम बेटे कंप्लेन करें कि सर यहां पर दस झुग्गी झोपड़ियां, इनके पास में खाने को कुछ नहीं है, आप एक बार रेड करिए, ऐसा भी कोई नंबर दीजिए हमको, ताकि उस पर कॉल घुमा के हम शिकायत कर सके उन झोपड़ियों वालों की जिनके पास में आज खाने के लिए कुछ नहीं है। देश की इस महंगाई की मार झेल रहे हैं वो लोग। इस प्रकार का जीवन, इस प्रकार अगर किसी जानवर को इसमें बिठा दे वो भी ना रहे जहां ये इंसानों की बस्तियां रह रही है। ये किसी दूसरे देश की पिक नहीं है, हमारे देश की पिक है और हमारे देश के निजी हालात है। अब मैं ऐसी कई पिकें आप सभी के सामने, आप सभी हर रोज देखते हैं, इनमें भी तो कोई रेड कराइए, इनमें भी तो ED की जांच कराइए, आप सबकी कराइए, कोई टेंशन नहीं है हमको, इस देश में हर एक इंसान पे कराइए, लेकिन इनका भी तो अधिकार है, कभी इनकी भी जांच करा लीजिए कि इनके पास में पर्याप्त साधन है या नहीं है जीवन जीने के लिए, इनके बच्चों के पास में जो स्कूली शिक्षा मिलनी चाहिए उस शिक्षा मिल रही है कि नहीं मिल रही। स्कूल इन बच्चों से 10-10 किलोमीटर की दूरी पे एक छोटे छोटे बच्चे कैसे वहां तक पहुंच पाए, इनके लिए साधन की व्यवस्था कौन करेगा, इसकी भी तो जांच कराइए। गवर्नमेंट स्कूल की भी तो जांच कराइए किसी दिन कि इस गांव में, इस शहर में, इस ढाणी में, इस कस्बे में जितने विद्यार्थी रह रहे हैं, जितने छोटे बच्चे हैं, क्या वो सभी स्कूल आते या नहीं आते? अगर नहीं आते तो वहां के प्रधानाध्यापक की ये ड्यूटी होनी चाहिए कि वो उन बच्चों को किसी भी प्रकार उनके माता पिता को मोटिवेट करेंगे, कुछ भी करेंगे, लेकिन उन बच्चों तक तो शिक्षा देनी अनिवार्य होनी चाहिए। उनको किसी भी प्रकार स्कूल लाना चाहिए। गांव में जितने बच्चे हैं, बहुत सारे ऐसी झुग्गी झोपड़ियां हैं जहां पर अगर जाके एक शिक्षक या किसी भी प्रकार के मिड डे मील की योजना या कुछ ऐसी योजनाएं जिनके माध्यम से ये बच्चे स्कूल तक पहुंच सके, तो मुझे नहीं लगता इनकी जांच करनी चाहिए। भाई थोड़ा सा इन पे भी खर्च कर लीजिए, जब सारे पैसे करोड़पतियों पर अरबपतियों पे खर्च हो रहा देश में, कुछ इन पे भी हो जाए, इनकी भी एक बार जांच हो जाएगी, इनकी जो स्थिति ऐसी है वो क्यों है, इसके पीछे रीजन क्या है, उसको जान लेते हैं और फिर उसका समाधान निकालते हैं। इस प्रकार का भी कार्य होना चाहिए, क्योंकि हम इसी देश के नागरिक हैं। सभी देश में जो नागरिक है उसको सम्मान दर्जा, समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है। अगर समानता है तो इनकी भी जांचें होनी चाहिए। एक ऐसा कोई बल बनाइए जो इनकी जांचें करें कि इनकी स्थिति वास्तविक में ऐसी है क्यों, इसके पीछे का रीजन उठाइए, और रीजन एक ही निकलेगा, अशिक्षा। तो फिर इनको शिक्षित करिए, उस जांच एजेंसी के आने दीजिए निर्णय। हाँ, जिस प्रकार से देश में बाकी सब चल रहा है, एक ये काम भी चलने दीजिए।
ये देखिए इस प्रकार से लोग घरों में रह रहे हैं। आप ये सोचिए, इनकी जांच होनी चाहिए कि बारिश में आप कैसे रह रहे हैं। आपकी जब छत टपकती है बारिश में, रात को भयंकर आंधी तूफान आते हैं, तो आपको डर लगता है कि नहीं लगता? इस बात की जांच होनी चाहिए। आपका जब बारिश में जब पूरे छत गीली हो जाती है, पूरा घर आपके पानी से भर जाता है, उस समय आप सोते कैसे हो, उस समय आप रहते कैसे हो, उस कीचड़ में आपको नींद कैसे आती है, आपको इसकी बदबू नहीं आती क्या? इनकी जांचें करना भी तो हमारा अधिकार है। हमारी कोई ना कोई एजेंसी तो इनके पास में पहुंचनी चाहिए कि अगर आप किसी बीमारी से मर रहे हैं तो आपके पास में इलाज के साधन क्यों नहीं है, इसकी जांच होनी चाहिए। आपको हॉस्टल में क्या, हॉस्पिटल में जो सुविधा है आपको मिलनी चाहिए, क्या वो प्रॉपर मिल रही है कि नहीं मिल रही है? हॉस्पिटल के डॉक्टर आपको देखने आते हैं कि नहीं आते हैं? इनकी जांचें कराइए थोड़ी सी कि ये जब झोपड़ी में जब बारिश के पानी गिरता है, पूरी झोपड़ी पानी में बहती रहती है, उस समय आपके बच्चे कहाँ सोते हैं, आप कहाँ सोते हैं, आप इस प्रकार का जीवन क्यों जीते हैं, क्या खाते हैं? थोड़ी पैसे ही गिन रहे हैं, थोड़े इनके कष्ट भी गिन लेते हैं। कुछ जांचें इनकी भी होनी चाहिए। मुझे ऐसा लगता है ये कुछ तस्वीरें हैं जो शायद आप सबको बहुत कुछ बयां कर रही होगी कि ये जो स्थिति है देश में ये क्यों है, इसका जिम्मेदार कौन है। आज देश अमृत महोत्सव तो बना रहा है, लेकिन क्या आपको लगता है कि हमारा देश उतना विकास कर रहा है? कुछ जांचें इन पे होनी चाहिए, क्योंकि अगर भारतीय सरकार की जितनी भी ये संस्थाएं हैं ये सिर्फ अरबपतियों को, करोड़पतियों की जांचें करते रहेगी तो इनकी जांच कौन करेगा? एक डिपार्टमेंट इनका होना चाहिए कि वहां पर फिर किसी भी स्टेट से, किसी भी राज्य से, किसी भी ग्रामीण इलाके से वहां पे कोई भी कंप्लेन कर सकता है और झुग्गी झोपड़ियों वालों की जांच करा सकता है। ऐसा कुछ जरूर होना चाहिए और जिस दिन ऐसा कुछ होगा इस देश की तकदीर भी बदल जाएगी, ये देश भी बदल जाएगा और देश की सूरत भी बदल जाएगी। लेकिन जितनी जांचें उनकी हो रही है उतनी जांचें इनकी भी होनी चाहिए कि आज देश में ऐसी स्थिति है तो क्यों है। आपको कैसी लगी बात, आपको अच्छी लगी तो मैं चाहता हूं आप शेयर करिए इस बात को, क्योंकि ये हमारे ही बच्चे हैं, किसी और के नहीं, हमारे देश के ही नागरिक हैं। इस प्रकार का जो जीवन यापन कर रहे हैं। और ये गली गली, ये कोई फोटो कोई देश में मैंने कलेक्ट नहीं की है। आपको गली गली में बता दूं, जिस शहर में मैं रहता हूं उस शहर में ऐसी स्थिति है, ठीक है। जिस राज्य में आप रहते हो उस राज्य में ऐसी स्थिति है, हर एक जगह ऐसी स्थिति है। अगर आप फोटो कलेक्ट करने की बोलोगे तो मैं अभी आपको यूट्यूब के माध्यम से बोल रहा हूं, और अगर मैं आपको बता दूं कि इस नंबर पर शेयर कर देना तो मुझे नहीं लगता कि आप आपके हाथ रुक पाएंगे, इतनी आपको फोटो मिल जाएगी हर एक शहर में। इसका निदान हो सकता है, इसके बारे में सरकारों को सोचना चाहिए और इनकी स्थिति बदलनी चाहिए। देश तब बदलेगा जब हम इस स्थिति को बदल देंगे, उससे पहले सिर्फ बातें हैं। जय हिंद, जय भारत।